श्रोताओं, आज हम एक बहुत ही सुंदर पहेली लेकर उपस्थित हुए हैं जो इस प्रकार से है। use Kanya का नाम batao Jo 10 patiyon ko byahi gai. dakshadev ki mat bata do, 27 patniyan kiski Hui. श्रोताओं, आप देख रहे हैं BHAKTI GYAN SAGAR channel. मेरा सभी श्रोताओं को प्रणाम, बोलो जय श्री कृष्णा। हम आपके लिए रोजाना उपस्थित होते हैं लेकर के एक पहेली, चाहे आप पूछते हैं या नहीं पूछते, लेकिन हम एक पहेली रोज लेकर आते हैं। तो श्रोताओं, इसी क्रम में आज जो हमने ये पहेली ली है ये विष्णु पुराण से है। बहुत ही रोचक कथा है, इसलिए अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। तो अब हम इस पहेली का जवाब प्रस्तुत करेंगे। use Kanya का नाम batao Jo 10 patiyon को ब्याही गई। dakshadev की मात बता दो, 27 patniyan किसकी Hui. बहुत ही अच्छी पहेली, कठिन पहेली, लेकिन विष्णु पुराण से ली गई पहेली है। तो श्रोताओं, अब हम आपके लिए इस पहेली का जवाब देने जा रहे हैं। तो पहले हमें उस कन्या का नाम बताना है जो 10 पतियों को ब्याही गई। इसके लिए हम एक सुंदर सी कथा सुनते हैं जो कि विष्णु पुराण से है। एक साध्वी अपने पूर्व जन्म में एक महारानी थी। पुत्रहीन अवस्था में ही पति के मर जाने पर इस महाभागा ने अपने भक्ति भाव से विष्णु भगवान को संतुष्ट किया। इसकी आराधना से प्रसन्न हो विष्णु भगवान ने प्रकट होकर कहा, हे शुभे, वर मांग। तब इसने अपनी मनो अभिलाषा इस प्रकार कह सुनाई, भगवान, बाल विधवा होने के कारण मेरा जन्म व्यर्थ ही हुआ है। हे जगतपते, मैं ऐसी अभागिनी हूँ कि फलहीन और पुत्रहीन ही उत्पन्न हुई। अतः आप कृपा से जन्म जन्म में मेरे बड़े प्रशंसनीय पति हों और प्रजापति ब्रह्मा जी के समान पुत्र हो। और हे अधोध्वज, आपके प्रसाद से मैं भी कुलशील अवस्था, सत्य, दाक्षिण्य, कार्यकुशलता, शीघ्रकारिता, असाम्यता, यानी उल्टा ना कहना, सत्य, वृद्ध सेवा और कृतज्ञता आदि गुणों से तथा सुंदर रूप संपत्ति से संपन्न और सबको प्रिय लगने वाली अयोनिजा माता के गर्भ से जन्म लिए बिना ही उत्पन्न होऊं। सोम बोले, उसके ऐसा कहने पर वरदायक परमेश्वर ने देवादिदेव ऋषिकेश ने प्रणाम के लिए झुकी हुई उस बाला को उठाकर कहा, तेरे एक ही जन्म में बड़े पराक्रमी और विख्यात कर्मवीर 10 पति होंगे। उसी समय तुझे प्रजापति के समान एक महावीरवान एवं अत्यंत बल विक्रम युक्त पुत्र भी होगा। वह इस संसार में कितने ही वंशों को चलाएगा। तो श्रोताओं, वह स्त्री और कोई नहीं बल्कि मारीसा थी, वृक्षों की पुत्री मारीसा। श्रोताओं, इधर बहिर्न के पुत्र, बहिर्न प्राचीन के पुत्र प्राचेता थे, 10 प्राचेता जो कि समुद्र में तपस्या कर रहे थे। उसके पिता के कहने पर कि अब आप ऐसा काम करो, मुझसे ब्रह्मा जी की आज्ञा प्राप्त हुई है, आप बाहर निकलो और शादी करो। अब प्रचेता बोले, हम समझे नहीं पिताजी, हमको स्पष्ट कहिए। तो उनके पिता बोले, यदि आप 10,000 या भगवान विष्णु को प्रसन्न कर लें या 10,000 वर्ष तक तपस्या करें तो आपको अवश्य फल मिलेगा। तो उन प्रचेताओं ने 10,000 वर्ष तक भगवान विष्णु की तपस्या की। भगवान विष्णु प्रसन्न हुए और बोले, आपको एक सुंदर स्त्री मिलेगी, आप सभी को एक सुंदर स्त्री की प्राप्ति होगी। जैसे ही 10,000 वर्ष की तपस्या के बाद वे बाहर निकले तो उन्होंने देखा कि संपूर्ण पृथ्वी को वृक्षों ने ढक लिया है। अब उन्होंने अपने मुंह से वायु को छोड़ दिया और अग्नि को छोड़ दिया। वायु ने पेड़ों को सुखाया और अग्नि ने उनको जलाया, तो मुश्किल से कुछ एक पेड़ ही बचे। तभी पेड़ों के राजा सोमदेव आ गए और सोमदेव ने कहा, आप संधि कर लो और एक बहुत ही सुंदर कन्या है, रत्न स्वरूपा कन्या है जिसका नाम मारिषा है, आप उससे शादी कर लो। तो श्रोताओं, उस कन्या से जो मारिषा थी, जिसके पूर्व जन्म की कहानी हमने सबसे पहले सुनाई थी कि किस प्रकार से वो पूर्व जन्म में विधवा थी, फिर उसने 10 पति होने का वरदान मांगा, तो उन 10 प्रचेताओं से उस मारिषा नाम की कन्या का विवाह हो गया। श्रोताओं, उस कन्या से ही Daksh Prajapati पैदा हुए। उस कन्या से ही Daksh Prajapati पैदा हुए, जिससे उनके एक रानी से 60 कन्याएं थीं और उन 60 कन्याओं में से 27 कन्याएं चंद्रमा को दी गई थी। मैं नहीं कह रहा ऐसा, ये सब कुछ विष्णु पुराण में लिखा हुआ है। तो श्रोताओं, अब हम पहेली की तरफ आगे बढ़ते हैं। use Kanya का नाम batao Jo 10 patiyon ko byahi gai. तो वो कन्या मारिषा थी, जो कि वृक्षों की पुत्री थी सोमदेव की। use Kanya का नाम batao Jo 10 patiyon को ब्याही गई, dakshadev की मात बता दो। तो श्रोताओं, दक्ष देव की ना जो माता थी वह भी मारिषा ही थी। मारिषा दक्ष देव की माता थी और प्रचेता दक्ष के पिताजी थे। दक्ष देव की मात बता दो, 27 पत्नियां किसकी हुई? और 27 पत्नियां चंद्रमा की हुई, जो कि दक्ष देव ने उनकी शादी चंद्रमा के साथ की थी, Daksh Prajapati ने। अब श्रोताओं, यहाँ एक प्रश्न उठता है कि हमने तो सुना है कि जो Daksh Prajapati हैं वो ब्रह्मा जी से उत्पन्न हुए हैं, लेकिन अब आप बता रहे हो कि मारिषा और प्रचेताओं के पुत्र हैं, इसमें तो बहुत बड़ा अंतर है। तो श्रोताओं, यहाँ विष्णु पुराण में स्पष्ट लिखा हुआ है कि ज्ञानी पुरुष इस बारे में संदेह नहीं किया करते, क्योंकि जाने कितनी बार सृष्टि की रचना हो गई, कितने ही दक्ष पैदा हो गए। इसलिए जो दक्ष हैं, जो एक बार ब्रह्मा जी से पैदा हुए तो वो कभी इनसे भी पैदा हुए, अर्थात एक बार मारिषा और जो प्रचेता थे उनसे भी उत्पन्न हुए, क्योंकि सृष्टि अनेकों बार हो चुकी है। तो श्रोताओं, इसमें संदेह करने की आवश्यकता नहीं है। अब इस पहेली का जवाब लग चुका है। अब हम आपसे लेते हैं विदा। बोलो जय श्री।